नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है सुनील और आप देख रहे हैं अपना लोग परी यूटूब चैनल जिसका नाम है सुनील जसवाल बीवलोफ फाइल तो दोस्तो आज मैं कॉम्मिनिकेशन स्किल के ऊपर वीडियो लेके आचुका हूँ आज मैं आपको 5 बुक्स recommend करूँगा और 2 बुक्स जबाव मेरे तरफ से recommend होगी दोस्तो अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वैल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि कोई भी बूड़ी अपलोड हो तो उसके नोटिफिकेशन आप तक पहुंशेगे दोस्तो इस दुनिया में चाहिए हमारी प्रफेशनल लाइफ हो चाहिए हमारी परसनल लाइफ हो हर किसी को अपनी communication skill को सुदार करने की यूरूत पढ़ती है और communication के थू ही हम लोगों को अपनी तरफ attract कर पाते हैं उनको influence कर पाते हैं तो दोस्तो मैं बिना समय गवाय हुए सीधे किताबों की तरफ चलता हूँ कि आपको कौन से किताब भी पढ़नी चाहिए जिसके मादम से आपका communication skill जो अच्छी से हो सेगे तो दोस्तों जो मेरे पहली पहली जो मेरे बुक है वो है how to win a friend and influence to a people यह किताब इतनी ज्यादा इसे कोपी जो भीख चुकी है तो यहां से ही अनुमान लगा जा सकता है कि यह कितनी फेमस बुक है दोस्तों मैं इसके बार में थोड़ा साब को बताता हूँ दोस्तो इसमें चार पार्ट में इस बुक को लिखा गया है कूछे किताबें ऐसे होती है कि उसकी हर लाइन जो बहुत ज़्यादे इंपोर्टन होती है तो अगर हम लोग उसे हाइलेट करने की कोशिश करें तो पूरे बुक हाइलेट हो जाती है तो दोस्तो मैंने इस book को highlight ने किया है ये क्योंकि compulsory book मान सकते हैं तो मैं आपको part बताता हूँ कि इसके first part में बताया गया fundamental techniques in handling people कि लोगों को किस तरह से handle किया जाए इस first part में बताया गया second part में six ways to make a people like you कि वैसे छे कौन से रास्ते हैं इसके द्वारे लोग आपको पसंद कर सकते हैं दोस्तो इसमें ऐसे techniques बताई हैं जैसे कि इस दुनिया में हर इनसान के लिए उसका नाम जो पर सबसे ज़्यादा important होता है उससे सबसे अच्छी चीज़ जो होती है उसके लिए उसका नाम होता है तो जब हम उसका नाम लेते हैं तो उसे बहुत ज़्यादा अच्छा फिल होता है दूसरे लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा फिल होता है तो और दूसरी इसमें techniques जैसे बताई गी है कि हम लोगों को लोगों की interest के मताबिक ही बात करनी चाहिए जब मालों किसी इंसान कोई इंसान जो आवो cricket की बात कर रहा है तो हमें cricket की ही बात करनी चाहिए इससे उस आदमी का interest हमारे उपर आ जाता है हमारे तरफ attract हो जाता है और जब हम लोग वो cricket की बात कर रहा है दूसरा पसन cricket की बात कर रहा है और इसमें इसे बताया है कि आप लोगों का अर्गुमेंट कैसे जीत सकते हो और आप लोग अगर आप लोगों ने गलती कर दिया तो इसे किस तरह से एक्सेप्ट करना है तो यह बहुत सारे टेक्निक से जब आप पढ़ोगों तो आपको पता चल जाएगा फॉर्थ पार्ट में बताया गया है वी ए लीडर हाउ टू चेंज अ पीपल बिदाउट गिबिंग दे ओफेंस ओफ अरावजिंग रिसेंटमेंट तो दोस्तो इसमें चार पार्ट में यह बुक लिके गई है बहुत अच्छे बुक है कि इन किताबों का रिभ्यों के जाए तो मैं किताबों का रिभ्यों करूंगा अब मैं चलता हूं नेक्स बूक के दोस्तो जो हमारी सेकंड बुका है इसका नाम है सार्थक बैलावखारी संबंध तुरंत कैसे बनाए मातर 90 सेकंड में लोगों को फरवाबिद करे तो ये किताब लिखे गी है निकोलेस बूतमैन के द्वारा और इंग्लिश में इसका नाम है How to make a people like you in the 90 सेकंड or less आप किस तरह से कम समय में लोगों को अपनी तरफ attract कर साते हैं इस बुक में बहुत अच्छी तरिके से बताया गया है और इसमें बहुत अच्छी टेक्निक्स है दोस्तों इन बुक्स का review अगर आप चाहते हैं तो मैं करूँगा पर अभी मैं डिटेल में नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो काफी यादा लंबा हो जाएगा लेकिन हाँ इसमें थोड़ा सा जो content है उसके बारे मैं बताऊंगा ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये बुक किस तरह से लिखी गई और कैसी है जैसे यहाँ पर लिखा गया है लोगों की शक्ति पहली शाब क्योंकि जब हम लोग first impression is the last impression तो इस बुक में ऐसा भी बताया गया इस बेक्ति में ऐसा कुछ है जो मुझे सच मुझे पसंद है नजरिया ही सब कुछ है कारे शब्दों से ज़्यादा जोर से बोलते हैं लोग अपने जैसे लोगों को पसंद करते हैं हम अपने जैसे लोगों को ही पसंद करते हैं जो हमारे हमें लगता कि हमारे इसका नेचर जो हमारे जैसा है तो हम लोगों का जो communication skill होता है उस इनसान के साथ अच्छा हो जाता है दोस्तों ये किताब जो खंडों में लिखे गई है ये पार्ट बाइस लिखे गई है आप देख सकते हैं आप यहां पर देख सकते हैं दस इसमें chapter दिये गए है तो आप लोग इसे पढ़ सकते हैं काफ़े अच्छे book है ये भी अभी मैं चलता हूँ next book के दरफ दोस्तों जो हमारे third number पे book है इसका नाम है how to win any arguments without raising your voice, losing your goal or coming to blows दोस्तों आप लोगों को इसका headline से पता चल गया होगा इसका जो main theme से पता चल गया होगा कि हम लोग जो अब अपनी voice को ज्यादा raise न करके अपने temper को lose न करके किस तरह से लोगों के argument को जीज सकते हैं तो इस book में बहुत आची techniques के through बताया गया है और ये book लिखे गया है Robert Meyer के द्वारा तो काफ़ अची book है ये दोस्तों यहाँ पर बहुत आची techniques बताया गयी है आप देख सकते हैं फिर भी अगर आप लोगों को लगता है कि इन books के बारे में थोड़ा detail में review किया जाए तो मैं करूँगा और ये communication skill की काफ़ अची किताबे हैं जो आप पढ़के अपने communication skill को काफ़ अच्छा कर सकते हैं तो आप देख सकते हैं ये रूपा publication के द्वारा इसको publish किया गया है तो इसमें comment भी किये गए है तो आप देख सकते हैं इस book को काफ़ी शांदर book है अब भी मैं चलता हूँ next book की तरफ दोस्तों जो मेरे next book है इसका नाम है लोक बिवहार के चोवन 54 सादन न्यू योग टाइम्स बेस्ट सेलर book है ये और संबंद बनाने खुशी पाने और दोलत हासिल करने के 54 असान तरिके एलन सी फोक्स के दौरा ये बुक लिखे गई है और हिंदी में इसका नाम है पीपल टूल्स तो आप देख सकते हैं इस book को भी ये वैस सेलिंग बूक है ये पोस्तर संसार के लिए बहुत कुछ कर सकती है ये बुक संसार के लिए बहुत कुछ कर सकती है और ये बोला गया है बिलकोस भी के दौरा तो आप देख सकते हैं इस book को भी इस book को भी आप देख सकते हैं दोस्तों मैं उन्हीं किताबों को recommend कर रहा हूं जो मैंने पड़ी हुई है जो मैंने नहीं पड़ी है तो आप यहां पे देख सकते हैं 80% प्रतिशत सामाधान इसमें 54 टिप्स बताए गई है 54 टेक्निक्स बताए गई है और यहां पे आप देख सकते हैं इनको दोस्तों detail में मैं नहीं बता सकता हूं मैंने पहले बताए कि ताकि विडियो लंबा हो जाएगा तो यह मेरी book थी जिसके बारे में मैं आपको बताया लोक बेवार के 54 साधन और य मैं आपको next book के बारे में बताता हूं लोक बेवार लोगों को अपना बनाने की कला जीवन में बेवारता के नए आयाम प्रसूत करती हुई एक पुस्तक जिससे आप बनाएंगे अपने को और आदिक बेवार कुशल है यह पुस्तक जो अब हो सूर सीनह के दौरा लिखे ग करूंगा कि इसमें जो content की है वो किस तरह से आपके लिए useful रहेगा और देखो यहां पर आप देख सकते हैं कि जिन topics में मैंने highlight किया वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्या पता आपको दूसरे topic पसंदा सकते हैं जैसे यहां पर बताया गया है यह नंबर बन पर बता एगर से दिखना कैसे है इन्व लोग बेहार में देख्ष कैसे हो इनों ने बताया कि लोग बेवार में लोग का मतल़ होता है जो हमारे अन्तरिक हो चाहे वह वह भाहरी तोर पर, जो हमारी संवेद्शनय होती है वो हम लोग किस तरह से प्रकट करते हैं तो इस book में काफ़े अच्छे तरिके से बताया गया है दोस्तो तो आप लोग इसे पढ़ सकते हैं दोस्तो एक बार मैंन को last में फिर से बताऊंगा आप एक बार देख सकते हैं लोग बेवार सूरे सीनह के दवार ये book लिकर गई है अभी मैं आपको बताता हूँ next book दोस्तो ये books मेरी favorite भी है और मैं आपनी तरफ से आपको recommend भी कर रहा हूँ आप चाहें तो इन books को पढ़ सकते हैं और जो भी book आपको पसंद आती है आप वहाँ से start कर सकते हैं तो दोस्तो अभी जो मेरी next book है वो है लोग पर ये बनने की कला और बातचित शूरू कैसे करें और दोस्त कैसे बनाए ये book लिखे गई है Don't Gather के द्वारा और English में इसका नाम है How to start a conversation and make friends तो दोस्तो ये बहुत ही अच्छे book है मैं इसके जितनी तारिफ करूँ उतनी कम है इसके बारे में थोड़ा सा आपको अंदर से बताता हूँ दोस्तो ये book जो चार पार्ट में लिखे गई है और टोटलिक्स में 15 चप्टर दिये पार्ट बन में बताया गया आतम विश्वास के साथ करें बाचीत की शुरुबात पार्ट सेकंड में बताया गया चत्राई और जादू से बाचीत आगे बढ़ाना और तीसरे पार्ट में बताया गया कि बाचीत को परबाबी डंग से खतम करना हम लोग बाचीत स्टार कर देते हैं लेकिन उसे खत्म करना भी उतना परबाबी डंक से आना चाहिए और नमबर जो इसका पार्ट फोर है उसमें बताया गया है अपनी बाचित को अगले इस तरह तक ले जाना तो ये भी दोस्तों काफी अच्छी बुक है है मैं बुक्स की इतने और कम है और इस बुक्स में जो special चीज़ दी गई है वह इसमें डायग्राम भी दी गई यस wordt यहां में डायग्राम देख सकती है आप लोग डायग्राम भी बताई गई है किस तरह से अप डायग्राम के थूर। चीज़ों समझ सकते हैं उमीदे भाबने तत्थे लक्ष मज़ा विचार राय इच्छे सपने तो काफी अच्छी बुक है यह दोस्तो आप देख पा रहें यहां बे इसका जो फ्रंट पेज है वो भी काफी अच्छा है अभी मैं आपको बताता हूं जो नेक्स्ट बुक है मेरी तरफ से और रिक्मेंट किया रही है ऐसी बानी बोली है परवाबी बाची से जीतें परवार मित्रों और वैबसाइक सही योगियों का दिल ये बुक लिखी गई है डॉक्टर पॉल स्वेट के द्वारा और इसकी जो बुमिका लिखे गई है नॉर्मेट बेसेंट पील के द्वारा और इसे इंग्लिश में बोलते हैं the art of talking so that the people will listen तो आप देख पा रहे हैं कि हमारी जो बानी होती है उसी के थुरू हम लोगों को अपनी तरफ अट्राइक कर सकते हैं लोगों का दिल जीत सकते हैं तो ये भी मेरे तरफ से आपको रिक्मेंट कर की जा रहे हैं ये मेरी चर्चा को नकरात्मक आदतों को दूर करें सुनने की कला और पता लगाएं कि बाचित कैसे असर डालती है लोगों का द्यान जीतें तो ये इसका चैप्ट नबर 6 था उन व्यक्टियों से निकटता बढ़ाएं जिनकी आपको परभा है बच्चों से बाचित करतस में आदर लोग को अपने सहयोग के लिए मनाएं और जगड़े मिटाएं तो दोस्तों ये बुक्स थी जो मैंने आपको रिक्मेंट की हैं अब मैं एक बार फिर से इनके बारे में आपको बता देता हूं कि मैंने कौन कौन से बुक बताई हैं दोस्तों जो मेरी पहली बुक थी और ये Alan C. Fox के दौरा लिकी गए थी फिर हाव टूबी ने अनि अर्गुमेंट्स रोबिट मायर के दौरा लिकी गई इसके बाद मैंने बताया लोग बेबहार सूरे सिनह के दौरा इसके बाद ऐसी बानी बोली है डोक्तर पॉल स्वेल्ड के दौरा और बुमिका में नॉर आप अपनी राए कुमेंट कुमेंट बक्स में जी रूप बताएं आप लोगों ने मुझे तना समय दिया आप सभी का बहुत बहुत न्यवाद थेंक यू वेरी मच दिल से